राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम लोग सीरीज़ डिस्कस कर रहे थे Previous Year Questions के, आप लोगों के एडमिट कार्ड आ चुके हैं mptet के, तो आप लोगों के लिए जो कंटेंट होगा वो हम लगातार अब फ्रीक्वेंसी उसकी बढ़ा देंगे, नंबर ऑफ़ लेक्चर्स एक दिन में बढ़ा देंगे। कोशिश करेंगे तीन या चार लेक्चर के फॉर्म में आप लोगों को कंटेंट हम प्रोवाइड करवा पाएँ। मैराथन में हम थोड़ा सा इसलिए परहेज करते हैं कि उसमें काफ़ी सारा सेक्शन छूट जाता है कि अगर एक सेक्शन को हम एक घंटे डेढ़ घंटे में कंपाइल करने की कोशिश करें, हाँ वो रिवीजन फॉर्म में लिया जा सकता है, उस पर हम विचार कर लेंगे। बाकी पढ़ाने के लिए आप जिन टॉपिक में आपको प्रॉब्लम हो आप बता देना, तसल्ली रखो, हम पढ़ा देंगे और बहुत ईजी वे में पढ़ा देंगे। तो साइंस वाले और maths वाले दोनों लोगों के लिए यहाँ पर कंटेंट अवेलेबल हो जाएगा और अच्छा कंटेंट हम प्रोवाइड करवाएंगे, इस चीज़ के लिए हम कमिटेड हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम आज के क्वेश्चंस। बाकी कहानी हम बहुत भरोसा नहीं करते यहाँ आप लोगों का टाइम लेकर यहाँ पर सारी चीज़ें हम डिस्कस करें। स्टार्ट करते हैं हम क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बोल रहा है इस एक्सप्रेशन में two x cube plus seven x square plus seven x plus two में टू एक्स प्लस वन से भाग देने पर भागफल और शेषफल पूछ रहा है। वो तो ये लॉन्ग मेथड से ही होगा, भाग विधि से इसे हम करेंगे, लॉन्ग मेथड से हम इसको करने जाते हैं, सॉल्व करते हैं। भाग लगाना है हमें किसमें, two x cube plus seven x square plus seven x plus two में डिवाइड करना है हमें टू एक्स प्लस वन से। और आपको हमेशा सिखाया है पॉलिनोमियल्स में जो बहुपद है वहाँ पर हमने सिखाया भाग लगाना कि हमारा टारगेट होता है पहला टर्म टू एक्स यहाँ पर है तो टू की तो ज़रूरत नहीं है, x एक बार है यहाँ तीन बार है तो दो बार x की और ज़रूरत है, ये हो जाएगा टू एक्स क्यूब। अब एक्स स्क्वायर का इसमें इंटू करके यहाँ लिखेंगे एक्स स्क्वायर। अब आप घटाओगे तो ये तो पूरा कट ही गया क्योंकि ये अपना टारगेट था, ये हट गया, सात में से एक बार एक्स स्क्वायर घटेगा तो छः बार एक्स स्क्वायर बचेगा प्लस सेवन एक्स यहाँ बचेगा। अब फिर से first term target six x square target है अपना, है क्या यहाँ पर टू एक्स है तो प्लस लगाया, प्लस का ही चाहिए, क्या चाहिए दो से छः चाहिए तो तीन का गुणा करना पड़ेगा, एक एक्स है दो बार एक्स चाहिए, एक्स स्क्वायर चाहिए, एक बार एक्स और करना पड़ेगा तो क्या आएगा सिक्स एक्स स्क्वायर। पहला स्टेप टारगेट पूरा। अगला स्टेप क्या होगा, थ्री एक्स का इसमें इंटू करोगे प्लस का थ्री एक्स। अब देखो घटाओगे ये तो कट ही जाएगा, ये बचेगा फोर एक्स और यहाँ प्लस का टू। फिर से पहला स्टेप टारगेट, पहला स्टेप टारगेट क्या टू एक्स, दो से क्या बनाना है चार बनाना है, और x यहाँ भी एक बार है यहाँ भी एक बार है, चलेगा। यहाँ x अपन को नहीं लेना कि गुणा करके यहाँ अपन बढ़ाएं, बाकी कोई मतलब नहीं। तो ये हो जाएगा दो का यहाँ गुणा करोगे चार एक्स, फिर दो का एक में करोगे दो, और देखो नीचे क्या बचा ज़ीरो। तो जब हम डिवाइड करने जा रहे हैं शेषफल बच रहा है जीरो, जहां शेषफल कुछ बच रहा है वो अपना आंसर हो ही नहीं सकता। तो पहले लिखना है भागफल, बाद में लिखना है शेषफल। वैसे तो एक ही में शेषफल यहाँ पर जीरो लिखा है तो ये अपना आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इसका भागफल देखोगे x square plus three x plus two, x square plus three x plus two. इस तरह से हमें डिवीजन के क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब सीधे आपको देखना है, अगर सीधे आपको शेषफल देखना होता क्या बच रहा है तो आप क्या करते, two x plus one is equal to zero लिखते, एक्स इज इक्वल टू आ जाता minus one by two, x is equal to minus one by two इसमें डालोगे तो जो बचेगा वो शेषफल होगा। आप इसमें डालोगे कुछ भी नहीं बचेगा, जीरो बचेगा, मतलब शेषफल क्या है इसका जीरो, उससे भी अपना आंसर आ सकता है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। शेषफल के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं तो बता दिया हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन है two x plus four y minus eight x y minus one. इसमें अपन को पूछ रहा है इसके फैक्टर्स क्या होंगे, रीट में पूछा गया। फैक्टर्स इसके करना है अपन को, तो फिर अपन क्या करें, एक फैक्टर क्या बन रहा है फोर वाई के साथ में वन बन रहा है, तो फोर वाई के साथ में वन, क्योंकि वन में से तो कुछ कॉमन आ ही नहीं सकता, तो पेयरिंग में अपन को पता चल रहा है वन के साथ में फोर वाई जा रहा है, तो ये इसके साथ आ जाएगा। तो अपन लिखेंगे two x minus eight x y फिर प्लस का फोर वाई माइनस का वन। इसमें से कॉमन लेते हैं, टू एक्स यहाँ है यहाँ भी है, तो टू एक्स यहाँ से कॉमन लिया तो यहाँ टू एक्स पूरा चला गया, वन बचा माइनस ये बचेगा चार और x चला ही गया, बचेगा y, one minus four y. अब देखो वन माइनस फोर वाई बचा तो यहाँ भी लगभग वैसे स्टेप बचेगा, one minus four y, one कैसा है प्लस का, यहाँ कैसा है माइनस का, तो इसमें से अपन क्या कॉमन ले लें, माइनस का वन, वन हो जाएगा प्लस का, जो प्लस का है वो हो जाएगा माइनस का। अब देखो ये दोनों स्टेप एक जैसे दिख रहे हैं, अगर हम यहाँ बड़ा ब्रैकेट कंसीडर कर लें तो one minus four y common आ जाएगा, वन माइनस फोर वाई और अंदर क्या बचा टू एक्स माइनस वन, ये बनेगा अपना answer one minus four by two x minus one, one minus four by two x minus one, option number B अपना आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे, पिता की आयु पुत्र की आयु की छह गुनी है, चार वर्ष बाद पिता की आयु पुत्र की आयु की चार गुनी हो जाएगी। गुना या रेशियो एक ही बात होता है। फादर और सन, फादर और सन पहले कितनी है, पिता की वर्तमान आयु, पिता की आयु पुत्र की आयु की छह गुनी है। फादर अगर छः है तो सन एक है। फिर उसके चार वर्ष बाद क्या कहानी हो रही है, ये हो रहा है चार अनुपात एक।
अब जो डिफरेंस है वो नहीं बदलना चाहिए। यहाँ देखो डिफरेंस कितना आ रहा है, पहले डिफरेंस कितना था पाँच, अब डिफरेंस कितना हो रहा है तीन, ये तो नहीं होना चाहिए, तो डिफरेंस सेम होना चाहिए। तो डिफरेंस का एलसीएम कितना पंद्रह, तो तीन से यहाँ गुणा कर दो, पाँच से यहाँ कर दो, डिफरेंस कॉमन हो जाएगा, अपनी कहानी इजी हो जाएगी। नई जो कहानी बनेगी वो क्या बनेगी फादर और सन की, यहाँ तीन से करेंगे ये हो जाएगा अट्ठारह और ये हो जाएगा तीन, यहाँ पाँच से करेंगे ये हो जाएगा बीस और ये हो जाएगा पाँच। अब हमने देखा जो डिफरेंस है फादर और सन का वो कॉमन है, यहाँ से बड़ा दो, यहाँ से बड़ा दो, जबकि एक्चुअली में क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है दो नहीं, ये बड़ा चार साल, चार वर्ष बाद, तो दो की जगह क्या आ रहा है चार वर्ष आ रहा है, तो एक यूनिट कितना हो रहा है, एक यूनिट हो रहा है दो वर्ष। किसके बारे में पूछ रहा है, तो पिता और पुत्र की वर्तमान आयु, ये वर्तमान है क्योंकि इसी से हमने क्वेश्चन सॉल्व किया है। तो फादर अपन लिखेंगे अट्ठारह और यहाँ अट्ठारह का डबल क्योंकि दो है तो अट्ठारह का डबल कितना हो जाएगा छत्तीस, और यहाँ पर सन के लिए हो जाएगा तीन का डबल छः। आप लोगों के लिए टेलीग्राम ग्रुप हम बना देंगे, जो डिस्क्रिप्शन होगा उसमें नए टेलीग्राम जो ग्रुप होगा उसकी लिंक होगी, उसमें हम कंटेंट पहले भी डालते रहें और हम डालते रहेंगे, तो वहाँ कंटेंट आपको मिल जाएगा। पीपी जो पीपीटीज़ हैं वो हम डाल देंगे, पीडीएफ्स हैं और कंटेंट है वो हम डाल देंगे उसमें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है अपना सिंपल सा सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है। पॉइंट हटाते हैं हम, ये पॉइंट हटाया, इससे दो डिजिट के बाद ये हटा दिया, ग्यारह ग्यारह कितना होता है एक सौ इक्कीस, ये काट दिया, नौ से बाहर क्या आ जाएगा तीन, तो सीधा आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। सिर्फ पॉइंट हटाया, ये दो अंकों के बाद दशमलव था, यहाँ भी दो अंक के बाद था, ये दशमलव हटा दिया, यहाँ भी एक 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 डिजिट के बाद दोनों हटा दिया, ये एक सौ इक्कीस ग्यारह ग्यारह एक सौ इक्कीस हो जाएगा, नीचे का ये पूरा कट जाएगा, ऊपर नौ बचेगा, बाहर तीन आ जाएगा। अब चलते हैं वह सबसे छोटी संख्या जिसे eight nine three three zero four में जोड़ने पर एक पूर्ण वर्ग प्राप्त हो, निम्न है। अब ये क्वेश्चन हमने ज़बरदस्ती लिया और आपको वहम में बिल्कुल भी नहीं रखा कि क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो हम बताएंगे देखते ही ढेर हो जाएंगे, वैसा नहीं है। हम इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इस क्वेश्चन में हमसे बोल रहा है जोड़ने पर एक पूर्ण वर्ग संख्या प्राप्त हो, तो हमने जोड़ा, हम 1521, 1042, 1612, 945 जोड़ें तो पूर्ण वर्ग बन जाए। अब हम देखते हैं इनको सॉल्व करके हम देखते हैं क्या कहानी बनती है। पहला ऑप्शन क्या बन जाएगा, जोड़ देंगे 1521 तो ये बन जाएगा eight nine Eight nine four eight two five. दूसरा ऑप्शन बनेगा, जोड़ेंगे वन जीरो फोर टू, दूसरा ऑप्शन बनेगा eight nine four three four six. तीसरा ऑप्शन बनेगा सोलह सौ बारह, अगर हम जोड़ेंगे तो पीछे से जोड़ते हैं छः एक, फिर छः जोड़ोगे नौ हो जाएगा, फिर एक जोड़ोगे चार हो जाएगा, ये eight nine as it is. फिर आते हैं फोर्थ ऑप्शन, चार और पाँच नौ हो जाएगा, चार अकेला आ जाएगा, फिर उसके बाद नौ जोड़ोगे नौ और तीन बारह का दो हो जाएगा, तीन और एक चार हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा। ये चारों ऑप्शन बने। अब देखो हमने कभी भी होल स्क्वायर पढ़ाया होगा तो होल स्क्वायर के चेक में जो लेते हैं हम तीन चेक लेकर चलते हैं। तीन चेक कौन से लेते हैं? पहला लेते हैं हम यूनिट डिजिट, यूनिट डिजिट, फिर लेते हैं last two digit, second check लेते हैं last two digit, last two digit के बाद हम लेते हैं digital sum, digital sum, digital sum लेते हैं। ये तीन चेक लेते हैं हम। तो पहले चेक पर यदि हम जाते हैं, यूनिट डिजिट पर जाते हैं, कोई भी होल स्क्वायर नंबर होगा उसका यूनिट डिजिट क्या हो सकता है? उसका यूनिट डिजिट हो सकता है जीरो, वन, फिर उसके बाद फोर, फाइव, सिक्स और नाइन। ये किसी भी होल स्क्वायर नंबर के यूनिट डिजिट हो सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं हो सकता। क्या नहीं हो सकता? टू नहीं हो सकता, थ्री नहीं हो सकता, सेवन नहीं हो सकता, एट नहीं हो सकता। ये किसी भी होल स्क्वायर नंबर के यूनिट डिजिट हो ही नहीं सकते। देन उसके बाद लास्ट टू डिजिट हमेशा क्या होते हैं? वन टू ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर में जो लास्ट टू डिजिट आते हैं वही किसी होल स्क्वायर नंबर के लास्ट टू डिजिट होते हैं। तीसरा आता है डिजिटल सम कितना होता है? वन, फोर, सेवन और नाइन। ये डिजिटल सम क्या होता है अभी पता चल जाएगा। अब हम एक एक करके ऑप्शन चेक करते हैं। हमारा पहला नंबर था ट्वेंटी फाइव, देखो फाइव बन रहा है, सिक्स बन रहा है, सिक्स बन रहा है, नाइन बन रहा है, मतलब पहले चेक के हिसाब से, यूनिट डिजिट के हिसाब से सभी हमारे आंसर हो सकते हैं। अब सभी पहले चेक के हिसाब से हो सकते हैं। अब चलते हैं अदर चेक्स में चलते हैं। अदर चेक्स में क्या आ जाएगा? लास्ट टू डिजिट आ जाएगा, एक से पच्चीस तक का स्क्वायर। ट्वेंटी फाइव पाँच का स्क्वायर होता है, फोर्टी सिक्स किसी के स्क्वायर में नहीं आता। एक से पच्चीस तक के स्क्वायर यदि पता होगा तो किसी के लास्ट डिजिट टू, फोर्टी सिक्स नहीं आते हैं। तो हमारा सेकंड जो ऑप्शन होगा वो बाहर हो गया सेकंड चेक में। थर्ड चेक सिक्सटीन, चार का वर्ग होता है उनचास, सात का वर्ग होता है। तो सेकंड चेक तक हम सिर्फ एक ऑप्शन हटा पाए हैं। थर्ड चेक पर हम जाते हैं डिजिटल सम एक चार सात नौ। डिजिटल सम क्या होता है? अंकीय योग। आठ और नौ सत्रह और चार इक्कीस और आठ उनतीस और दो इकतीस और पाँच छत्तीस, ये जोड़कर आया छत्तीस, लेकिन छत्तीस तो संख्या है, अंक नहीं है, डिजिट नहीं है। छः और तीन कितना होता है? नौ, तो यहाँ नौ आ रहा है, मतलब ये पूर्ण वर्ग हो सकता है। आठ और नौ सत्रह और चार इक्कीस और नौ तीस और एक, इकतीस और छः सैंतीस, सैंतीस का मतलब सैंतीस एक संख्या, सात और तीन दस, दस मतलब एक संख्या है, ये एक आ जाएगा, ये भी पूर्ण वर्ग हो सकता है। फिर eight nine four two four nine, eight nine four two four nine, इसे हम कैसे सॉल्व करेंगे? आठ और नौ सत्रह और चार इक्कीस और दो तेईस और चार सत्ताईस और नौ छत्तीस, वापस से छत्तीस आ गया, तीन और छः का मतलब नौ, ये भी डिजिटल सम नौ आ रहा है। तो तीनों इसमें कोई भी फिल्टर नहीं लगा है। अब हमारे पास तीन नंबर हैं जिन्हें हमें चेक करना ही पड़ेगा, करना ही पड़ेगा। अब उन्हें चेक करने का तरीका क्या होगा, यहाँ हम आंसर बताते हैं और आपको चेक करने का तरीका भी समझाते हैं। जैसे ये एक गलत आंसर है, ये एक गलत आंसर है, आंसर है हमारा ऑप्शन नंबर सी। ये इस गलत आंसर को हम देखते हैं, गलत आंसर को हम देखने जाते हैं। हमने देखा, हम देखते हैं ये किसका स्क्वायर है, हम अंडर रूट के अंदर ये लेते हैं last two digit, last two digit क्या बन रहा है? 25 बन रहा है। तो 25 से ये फिक्स हो जाता है, ये किसका 25 लास्ट में कब आता है? जब यूनिट डिजिट पर क्या आए, 5 आए। जब यूनिट डिजिट पर 5 आए तभी ऐसा पॉसिबल हो सकता है। ये किस नंबर का स्क्वायर है? आप 8948 देखना है किसके स्क्वायर की रेंज में आता है। 8948, 8948 किसके स्क्वायर की रेंज में आएगा? 30 का देखोगे कितना हो जाएगा, 30 का 900 होता है, और ऊपर जाएंगे 100 का 10,000 होता है, 90 का 90 का कितना होता है, 90 का होता है 8100, 8100, ऊपर जाना पड़ेगा। पंचानवे का देखो कितना होता है, पंचानवे का स्क्वायर कैसे, 5 का हो जाता है 25 और 9 का हो जाएगा 81, 9 का हो जाएगा 81, तो eight one two five, sorry 9 का अगला नंबर 10, सॉरी 9 का अगला नंबर 10 हो जाता है। 10 में गुणा करेंगे ये हो जाएगा नब्बे पच्चीस, नब्बे पच्चीस इससे ऊपर निकल रहा है, मतलब ये पंचानवे से छोटे नंबर का स्क्वायर है। पंचानवे से छोटा नंबर क्या ले लिया अपन ने, तिरानवे ले लिया, 93 ले लिया। 93 का स्क्वायर कैसे निकालते हैं, ध्यान देना, यहाँ स्क्वायर भी कवर हो रहा है आपका। 100 से कितना छोटा है, 7 छोटा है, 7 का वर्ग कितना होता है उनचास, जितना छोटा है उतना ही घटा दो, इसमें से 7 घटाओगे तो क्या बचेगा छियासी, एट सिक्स फोर नाइन। और यहाँ क्या लिखा है 8948, मतलब ये किसकी रेंज में जा रहा है, ये अभी भी बड़ा है। हम 94 का करके देख लेते हैं, 94 का हम करते हैं, अब तो तुम सीख ही गए हो, 94 का करोगे तो 94 का स्क्वायर क्या हो जाएगा, छः, सौ से छः कम है, छत्तीस हो जाएगा, जितना कम है उतना घटा दो, अट्ठासी। अब देखो ये ठीक आ रहा है क्योंकि पंचानवे का इससे बड़ा आ रहा था, तो ये क्या होगा, 945 का स्क्वायर हो सकता है। जब तुम 945 का स्क्वायर करोगे तो ये नहीं आएगा, तो हम मान लेंगे ये क्या है, ऑप्शन गलत है। इसी तरह से स्क्वायर निकाला जाता है और हम आपको जो वीडियो है उसमें देखने की सलाह देंगे कि आप स्क्वायर वाला वीडियो देखें, वहाँ आपको और क्लियर हो जाएगा। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। आप चेक करेंगे तो ये ज़रूरी नहीं है कि इन तीनों से आंसर आ जाएगा, बड़ा जो क्वेश्चन होता है उसमें आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा, जैसे क्वेश्चन प्रेजेंट में दिख रहे हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक बेलनाकार खंभे के वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल दो सौ चौंसठ वर्ग मीटर है व इसका आयतन 1848 घन मीटर है, खंभे की ऊंचाई कितनी है। अब दो फॉर्मूले हम लगाएं, कंपेयर करें, उससे बेहतर है कि हम रेशियो निकाल देते हैं, थोड़ा सा इजी हो जाएगा दो अलग-अलग फॉर्मूले लगाने की जगह। तो सबसे पहले वक्र पृष्ठ बोल रहा है, वक्र पृष्ठ कैसे बनता है? वक्र पृष्ठ आप देखने जाओगे तो वक्र पृष्ठ गोले का, बेलन का बनता कैसे है, बेलन कैसे बनता है, नीचे एक सर्कल बनाया और इस सर्कल को बाहर की तरफ आप ऊपर उठाओगे, इस सर्कल को बाहर की तरफ ऊपर उठाओगे तो क्या बन जाएगा, बेलन बन जाता है। अब ये बेलन बना, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे ये बॉटल है, वक्र पृष्ठ इसमें क्या होगा, इसमें वक्र पृष्ठ होगा, वक्र मतलब होता है कर्व, कर्व मतलब मुड़ा हुआ। तो ये जो हिस्सा है ये पूरा हिस्सा मुड़ा हुआ है और ये बना किससे है, अल्टीमेटली नीचे से सर्कल से। तो सर्कल से हमने, सर्कल क्या है, ये सर्कल क्या है, ये है टू पाई are, और इसे हमने कितनी हाइट तक उठा दिया, मुड़ा वाला हिस्सा, इसे हमने एच हाइट तक उठा दिया। इसी को कहा जाता है वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल, curved surface area of cylinder. ठीक, जब टोटल निकालना होता है तो नीचे एक सर्कल होता है, ऊपर एक सर्कल होता है, उसे जोड़ दो तो वो पूरा हो जाता है। तो हाल फिलहाल हमें ज़रूरत है टू पाई आर एच की, तो टू पाई आर एच की बात कर रहा है, ऊपर टू पाई आर एच, नीचे क्या लेने का बोल रहा है वो आयतन। आयतन कितना होता है, आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच, वो भी किससे बना, ये एरिया कितना होता है पाई आर स्क्वायर, कितनी हाइट तक, एच हाइट तक, आंसर हो जाता है पाई आर स्क्वायर एच. ये पाई आर स्क्वायर एच, क्योंकि अंदर का ही मटेरियल को तो आयतन बोलते हैं, जितना अंदर स्पेस है वही आयतन होता है, तो अंदर क्या था pi r square h height तक। अब हम चले इस पर, ये कितना 264 और नीचे 1848, पाई से पाई कैंसिल आउट, नीचे आर दो बार है, ऊपर एक बार है, एच से एच कैंसिल आउट, इसे सॉल्व करोगे आर आ जाएगा 14, आर 14 आ जाएगा, इसे कैंसिल करोगे ये आ जाएगा एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस से इसको काटोगे ये चौदह बार कटेगा, आर आ जाएगा फोर्टीन। वैसे भी पता चल रहा है तेरह सौ बीस और फिर दो के पहाड़े में आठ कब आता है, चार बार जब पहाड़ा पढ़ते हैं तो आर आ जाएगा फोर्टीन। Are fourteen आ गया तो हमें क्या चाहिए, खंबे की ऊंचाई चाहिए। अब कोई भी एक फॉर्मूला हम ले लेते हैं, जैसे टू पाई की जगह बाईस बटा सात, टू पाई are की जगह चौदह एच पता करना है, और ये है कितना टू सिक्सटी फोर। इसे हम सॉल्व कर लेंगे, सॉल्व करेंगे इसे, सात से इसको काटोगे दो बार, इससे इसे काटोगे तो ये कटेगा कितनी बार, ये आ जाएगा बाईस दूनी चवालीस, चवालीस दूनी अट्ठासी, अट्ठासी मतलब एटी एट, आठ की टेबल में चार कब आएगा, आठ की टेबल में चार, आठ तीय चौबीस, एच बराबर क्या आ जाएगा तीन, H is equal to three आ जाएगा। तो थ्री ऑप्शन नंबर बी में है, ये हमारा आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आया। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर सेवन पर। अगला क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है, under root of x minus one और y plus two is equal to seven है बाहर निकल के। ये सेवन कब बनता है, जब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन कितना हो, दोनों का गुणा करके हो उनचास, फोर्टी नाइन, दोनों का इंटू करके फोर्टी नाइन हो। देखो x की जगह क्या रखो और y, x और y की जगह क्या रखो, ये फोर्टी नाइन बन जाए। पहला ऑप्शन लें, आठ में से एक जाएगा, सात बचेगा, पाँच और दो सात हो जाएगा, सात का सात में करोगे सात बाहर आ जाएगा। चलो ठीक है, पहले से लग रहा है। दूसरे वाले में से पंद्रह में से एक घटाओगे चौदह, बारह और दो चौदह, बाहर क्या आ जाएगा फोर्टीन आ जाएगा। सेवन चाहिए तो सेकंड ऑप्शन गलत हो गया। थर्ड ऑप्शन बाईस में से एक घटाओगे ग्यारह बचे, इक्कीस बचेगा, उन्नीस में दो जोड़ोगे इक्कीस, बाहर इक्कीस आ जाएगा। ये थोड़ी चाहिए, क्या चाहिए हमें सेवन चाहिए। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर हो जाएगा। और कोई तरीका नहीं है, x और y में एक इक्वेशन है और एक इक्वेशन आप अकेले सॉल्व करके x और y की वैल्यू नहीं निकाल सकते। अगर x और y की वैल्यू निकालनी है तो इसके लिए अपन को एक और जो रैखिक समीकरण है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ हम स्क्वायर कर देंगे तो x minus one और y plus two is equal to forty nine मिल जाएगा। तो अपन को एक और इक्वेशन चाहिए होगा जो अपने पास है नहीं, तो अपन को इसी तरह से सॉल्व करना पड़ेगा, वैसे फाइंड आउट नहीं कर सकते। एक व्यक्ति ने बैंक से व्यक्ति ने बैंक से कुछ रुपया पंद्रह परसेंट रेट की दर से उधार लिया। अगर तीन साल बाद सात हज़ार दो सौ पचास वापस करता है तो उसने कितना पैसा उधार लिया। तो ये जो सात हज़ार दो सौ पचास है ये लिया है उसने, देखो यहाँ और ज़्यादा कुछ नहीं दे रहा है, तो ये सिंपल क्वेश्चन है, सिंपल इंटरेस्ट से ही लिया है। अब एक साल में हमें कितना परसेंट मिल रहा है, पंद्रह परसेंट मिल रहा है। और सिंपल इंटरेस्ट को हम हमेशा बोलते आए हैं, उसको सिंपल इसलिए कहा जाता है क्योंकि वो सिंपल होता है। एक साल पंद्रह परसेंट, दूसरे साल पंद्रह परसेंट, तीसरे साल पंद्रह परसेंट, तीनों साल मिलेगा पंद्रह परसेंट। वापस करने जाएगा तो परसेंट के हिसाब से क्या वापस करना पड़ेगा, सौ प्रतिशत मूलधन और पंद्रह तीय पैंतालीस प्रतिशत ब्याज।
टोटल कितना? 145% उसे वापस करना होगा। जब वो 145% लिखेगा, 145% वापस करना है, और ये कितना है? सात दो सौ पचास। आज हमारी कैलकुलेशन बहुत अच्छी हो गई, उस पर संदेह नहीं किया जा सकता। तो एक परसेंट कितना आएगा? ये आ जाएगा एक परसेंट पचास, एक परसेंट आ जाएगा पचास। कैलकुलेशन का हमने बोली दिया, आज धुआंधार हो गई है। हमें निकालना क्या है, उसने कितना पैसा उधार दिया था। तो प्रिंसिपल कितना परसेंट होता है? सौ परसेंट होता है। तो सौ परसेंट हमसे पूछ रहा है, एक परसेंट पचास है हमारे पास, सौ परसेंट निकालना है। चिपका दो दो जीरो, दोनों तरफ जीरो चिपका दिया, आंसर बनेगा हमारा पाँच हज़ार। ये पाँच हज़ार बनेगा। तो पाँच हज़ार ऑप्शन नंबर ए में ही दे रहा है, ये आंसर बन जाएगा। चलते हैं अब आगे की तरफ। अगला प्रश्न, एक मोबाइल का अंकित मूल्य छः हज़ार चार सौ रुपये है, इसे दो क्रमिक बट्टों के साथ पच्चीस सौ साठ रुपये में बेचा जाता है। इसके एक दो तरीके हम बता देते हैं, उससे अपना काम हो जाएगा। देख लेते हैं अपन। सबसे पहले छः हज़ार चार सौ रुपये का है और वो पहला बट्टा कितना दे रहा है? बीस परसेंट दे रहा है। दूसरा पूछ रहा है, जब इसमें से बीस परसेंट उड़ाओगे, बीस परसेंट कैसे उड़ाओगे? दस परसेंट कितना होता है? एक जीरो हटा दो किसी भी नंबर में से, वो दस परसेंट बचता है। दस परसेंट कितना? छः सौ चालीस। तो बीस परसेंट कितना होगा? बारह सौ अस्सी। इसमें से पहले बारह सौ हटाओ, फिर अस्सी हटाएंगे। बारह सौ हटाओगे तो कितना बचेगा? बारह सौ हटाओगे तो बचेगा बावन सौ। बावन सौ में से अस्सी और घटा दोगे तो क्या बचेगा? चार, पाँच हज़ार एक सौ बीस। अब एक्चुअली में कितने में बेच रहा है? पच्चीस सौ साठ में बेच रहा है। और पच्चीस सौ साठ अगर देखोगे ना, यूं ही पता चल रहा है ये कितना परसेंट हो रहा है, फिफ्टी परसेंट हो रहा है। ज़्यादा करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, दिमाग भी नहीं चलाना पड़ेगा। ये कितना हो रहा है? पचास परसेंट हो रहा है। इक्यावन सौ बीस का पच्चीस सौ साठ। तो यहाँ दूसरा डिस्काउंट कितना दिया है? पचास परसेंट दिया है। चलो ये भी नहीं आया हमें, हम दूसरा तरीका देखते हैं। एक्चुअली में हमें कितना डिस्काउंट मिला? देखो छः हज़ार चार सौ रुपये पर छः हज़ार चार सौ रुपये की कोई भी वस्तु थी, पच्चीस सौ साठ की हमने बेच दी। उसको परसेंट देखते हैं कितना परसेंट क्या रहा, कितने परसेंट में बेची। चौंसठ का चार गुना होता है ये, तो ये आ गया चालीस परसेंट। बेची कितने परसेंट में? चालीस। तो डिस्काउंट कितना दे दिया हमने? टोटल डिस्काउंट दे दिया हमने साठ परसेंट। उम्मीद है इसमें कोई समस्या नहीं रही होगी। ये बोल रहा है पच्चीस सौ साठ में बेची चौंसठ सौ की वस्तु को, तो चौंसठ सौ की वस्तु को एक्चुअली में कितने परसेंट पे बेची? चालीस परसेंट पे। तो टोटल डिस्काउंट कितना दिया? साठ परसेंट। अब आपको एक रिलेशन हम हमेशा बताते आते हैं, x plus y plus X Y upon hundred. तो ये टोटल डिस्काउंट कितना है? टोटल डिस्काउंट कितना आ रहा है हमारा? टोटल डिस्काउंट आ रहा है साठ, और डिस्काउंट का मतलब कमी होती है तो माइनस में लिख देंगे। पहला डिस्काउंट कितना है? माइनस का बीस।
माइनस का बीस प्लस का वाई और ये माइनस का बीस वाई बटा सौ। ये काटोगे पाँच बार, ये माइनस बीस यहाँ जाके जोड़ेगा, क्या बचेगा? चालीस, वो भी माइनस का। अब ये बचा पाँच, पाँच एकम पाँच, पाँच में से एक जाएगा तो क्या बचेगा? चार, फोर वाई। और नीचे कितना? नीचे आएगा फाइव। ये काटोगे दस और ये यहाँ गुणा करोगे हो जाएगा माइनस का फिफ्टी और माइनस का फिफ्टी आया। माइनस क्या बताता है? अभी समझाया, माइनस हमें बताता है कि यहाँ पर जो माइनस है वो डिस्काउंट के बारे में बता रहा है, बस इतना समझ के रखना है। अब चलेंगे हम आगे। ये पूरा हो गया अपना क्वेश्चन, दो तरीके से इसे बता दिया। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? दूध और पानी के तीन तीस लीटर मिश्रण में दूध व पानी का अनुपात सात अनुपात तीन है, इसमें कितना पानी और मिला दिया जाए, अनुपात क्या हो जाए, पलट जाए। क्या मिला रहा है? पानी। दूध तो चेंज नहीं होगा ना भाई। दूध वाले ने एक बर्तन में तीस लीटर या दस लीटर उसने दूध डाला, बाकी उसने पानी मिलाया। अब वो जो भी पानी मिलाएगा, दूध की जो एक्चुअल क्वांटिटी है वो तो दस लीटर ही रहेगी ना, वो पानी मिला के कुछ भी रेशियो चेंज कर दे, दूध तो नहीं बदलेगा ना। अब आते हैं वापस क्वेश्चन पे, मिल्क और वाटर। मिल्क कितना है? मिल्क और वाटर का ratio seven raise to three. अब वो कर कितना रहा है? Three raise to seven. अब हम बोलेंगे भाई ये बात तो गलत है, तुम सात से तीन कैसे कर रहे हो, ये तो सेम होना चाहिए। और सेम होना चाहिए, हम हर लेक्चर में देख रहे हैं, जब सेम होना चाहिए मतलब क्या होता है, एलसीएम। तो तीन और सात का एलसीएम क्या होगा, इक्कीस। तो यहाँ इक्कीस बनाने के लिए तीन से गुना, यहाँ सात से। तो अब एक्चुअल क्वेश्चन क्या बन जाएगा जिससे हम सॉल्व करने वाले हैं, तीन से गुना करोगे इक्कीस और नौ, ये हो जाएगा इक्कीस और सात का सात में करोगे उनचास, फोर्टी नाइन। ये अपना बन गया एक्चुअल क्वेश्चन। अब इससे अपन को सॉल्व करना है और यहीं से आगे जो भी करना होगा। अब वो बोल रहा है पानी मिलाया, पानी मिलाया कितना, वाटर पहले नौ था, अब कितना हो गया फोर्टी नाइन, मतलब मिला कितना दिया, चालीस यूनिट मिलाया। और क्या दे रहा है वो बोल रहा है दूध और पानी का तीस लीटर मिश्रण है, पहले कितना है तीस लीटर है, जबकि अपना यहाँ पर क्या है, पहले कितना है ये तीस यूनिट है, और यही तीस यूनिट क्या है, यही तीस लीटर है, ये तीस यूनिट क्या है, लीटर है, मतलब सब कुछ ठीक है, जो जैसा आ रहा है यूनिट में आ रहा है वही लीटर में आ जाएगा। तो मिलाया कितना, चालीस यूनिट, मतलब चालीस लीटर, चालीस लीटर मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा आंसर।
ये क्वेश्चन था और इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11। क्वेश्चन नंबर 11 में, और इस ये इस तरह का क्वेश्चन बहुत बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए हम इसे रिपीट करते रहते हैं। जब एक का डिफरेंस होता है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में, अंश और हर में एक का जब अंतर होता है, जो नंबर सबसे बड़े दिख रहे हैं वो सबसे बड़ा होता है, जो सबसे छोटे दिख रहे हैं वो सबसे छोटे होते हैं। जब हर की संख्या बड़ी होती है, भिन्न होता है, प्रॉपर फ्रैक्शन होता है। तो प्रॉपर फ्रैक्शन में देखो ये दिख रहा है हमें सबसे छोटा और ये दिख रहा है सबसे बड़ा, और वही अपन से बोला है सबसे छोटे भिन्न और बड़े भिन्न का डिफरेंस बताना है। तो बता देते हैं, डिफरेंस कर देते हैं उनकी इच्छा पूरी। Nine by ten minus six by seven, सात नाम तिरसठ और ये साठ, तिरसठ में से साठ जाएगा, क्या बचेगा तीन, और नीचे सत्तर, three by seventy, option number B. बस वही बताना था मैं कि बड़ा कौन सा होता है, छोटा कौन सा होता है, बाकी डिफरेंस तो कर ही लोगे। अब देखो ये सबसे सिंपल क्वेश्चन आज की क्लास का, हो सकता है आपको कोई दूसरा भी लगे। एन से आपको एलर्जी हो, एन से डर लगता है, पता नहीं क्यों लगता है, पर बहुत सारा सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो सो 2016 में पूछा गया था। जब ऐसा क्वेश्चन है, आप मान लो आपसे सबसे सरल क्वेश्चन पूछा गया, वो एक्चुअल जो सामान्यीकृत रूप है इसका, जनरल जो फॉर्म है वो ये है। इस जनरल फॉर्म से वो आगे बढ़ रहा है, जब इस जनरल फॉर्म से वो आगे बढ़ रहा है, इसी को वो सामान्य समीकरण के रूप में ले रहा है, तो हम जो समझेंगे, जैसे पहला स्टेप लिखा तो पहला स्टेप इसने शुरू कहाँ से किया, एन की जगह क्या लिखा दो, अगले स्टेप में एन की जगह तीन, अगले स्टेप में एन की जगह चार, ऐसे ऐसे वो चलते जा रहा है, वो लिख रहा है, वो बोल रहा है तो इसका मान बताओ सॉल्व करके क्या होगा। अगर आपकी बहुत इच्छा है तो आप सॉल्व कर सकते हो, नहीं है इच्छा, शुरू कहाँ से कर रहा है, दो से कर रहा है, तो हम पहला स्टेप लें, यहाँ एन बराबर दो लिया, इसे अगर सॉल्व करोगे एक में से आधा घटाओगे आपको आधा प्राप्त होगा, वन बाय टू मिल जाएगा। अब ऑप्शन में एन की जगह दो लिख कर देखो कहाँ पर आधा मिल रहा है, वो आंसर बनेगा। यहाँ आधा नहीं मिल रहा है, यहाँ आधा नहीं मिल रहा है, यहाँ नहीं मिल रहा है, सिर्फ एक ऑप्शन में मिल रहा है। और थोड़ी सी दिमाग की तसल्ली कर लेते हैं, एन की जगह तीन लिखते हैं। जब हम एन की जगह तीन लिखेंगे तो हमें ये स्टेप मिलेगा और ये वाला स्टेप मिलेगा, दोनों स्टेप मिलेंगे तो दोनों स्टेप लिख लेते हैं। एक में से आधा जाएगा, आधा बचेगा, तीन एकम तीन, तीन में से एक जाएगा, दो बचेगा, दो बटा तीन, कितना आ जाएगा एक बटा तीन। और एन की जगह कितना लिया है, तीन लिया है, एक बटा तीन, यही तो अपना आंसर आ रहा है। फिर भी मन नहीं मानता, पूरे ही सॉल्व करना है तो इसको सॉल्व करके भी लिखोगे एक बटा दो, दो बटा तीन, जो बताया था पिछली क्लास में तीन बटा चार, ये सीरीज चलती जाएगी चार बटा पाँच, और जितना मनो लिखते जाना, ये बचेगा N minus one upon N. देखो इससे पहले वाला स्टेप वो बचता, ये अगला स्टेप का ऊपर वाला, पिछले स्टेप से अगले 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 स्टेप का ऊपर वाला। बचेगा क्या? फर्स्ट वाले का ऊपर वाला पार्ट, लास्ट वाले का नीचे वाला पार्ट, वन बाय एन अपना आंसर हो जाएगा। किसी भी तरह से कर लेते, एन का क्वेश्चन बहुत सिंपल होता है। अब चलते हैं हम आगे। पहले संख्या 350 को 20% बढ़ाकर 20% कम कर दिया जाए तो, तो अंततः वृद्धि या कमी का प्रतिशत क्या होगा। अब वो जो रिलेशन है ना x plus Y, हम कोई भी रिलेशन बताएंगे वो बहुत ज़्यादा यूज़ होगा तो ही हम बताएंगे, अदरवाइज आपको कुछ भी याद करने को नहीं बोलेंगे। ये परसेंटेज चेंज को भी बताता है, कंपाउंड इंटरेस्ट को भी बताता है, और जो सक्सेसिव डिस्काउंट है वो भी बताता है, बहुत सारी जगह पर यूज़ होता है ये। तो यहाँ पर परसेंटेज चेंज एक ही नंबर में बोल रहा है, दो बार बोल रहा है तो एक बार एक्स हो जाएगा, एक बार वाई हो जाएगा, एक बार बढ़ा रहा है, एक बार कम कर रहा है। तो बढ़ा रहा है तो प्लस ट्वेंटी कर दो, कम कर रहा है माइनस ट्वेंटी कर दो, plus minus twenty into plus twenty upon hundred. ये अब 20 से 20 कट जाएगा, ये क्या बचेगा माइनस का फोर परसेंट, चार प्रतिशत की क्या हो जाएगी कमी, वृद्धि या कमी बता रहा है तो चार प्रतिशत की क्या हो जाएगी कमी, ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। इसको इस तरह से भी देखना है, यदि ये कोई संख्या 100 है, 100 से कितनी हो जाए 120 हो जाए, 10% बढ़ेगी 120 हो जाएगी। और थोड़ी देर पहले ही बताया था 10% मतलब क्या होता है, जीरो हटा दो, जीरो। अब इससे कम करना है 20%, 20% कम करना है, जीरो हटाओगे क्या बचेगा 12, 10%, 20% कितना होगा 24, 120 में से 24 कम करोगे क्या बचेगा 96 बचेगा। अब देखो 100 से कितना कम हो गया, 4% कम हो गया, 100 से 4 कम हो गया मतलब 4% कम हो गया। तो कैसे भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करता, तीन बार चेंज करता, कुछ भी करता, इससे अपन कर लेते। अगर तीन बार चेंज करता तो अपन क्या करते, ये आ गया दो बार सॉल्व होके, दो बार का 20% बढ़ाया, 20% कम किया। मान लो अगली बार बोल देता 30% बढ़ाया, तो इस माइनस चार को क्या मान लेते एक्स, और वाई को क्या मान लेते 30% बढ़ाया, वाई की जगह 30 लिख के एक बार फिर इस फॉर्मूले को लगा देते, आपका आंसर आ जाता, ज़्यादा टेंशन नहीं होती। ये एरिया के चेंज में भी यूज़ होता है, हम बता देंगे एक अलग से कि ये कहाँ कहाँ पर यूज़ होगा। यदि दो कोटि पूरक, कोटि पूरक का मतलब होता है पूरक ही होता है, उसी को कोटि पूरक लिख दिया इनने। दो पूरक कोण, और पूरक का मतलब क्या होता है, जब दो एंगल्स का सम 90 डिग्री होता है उन्हें कहा जाता है कॉम्प्लीमेंट्री एंगल।
या कोटि पूरक या पूरक कुछ भी वो बोल दे, दोनों का सम 90 लेता है। अब 90 देखो बी ऑप्शन में तो नहीं है 90, इसमें 90 है चलेगा, इसमें 90 चलेगा, इसमें भी नहीं है। अब ए और सी हमारा आंसर है। अब वो क्या बोल रहा है, ratio two raise to three, क्या ये टू रेस टू थ्री दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। आंसर होगा option number C two raise to three में। अट्ठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, two raise to three, C option दिख रहा है। तो ज़्यादा सोचना विचारना नहीं है, और तमाम मेथड से भी कर सकते हैं, पर कोई ज़रूरत नहीं है अपन को वहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन आया हमारा, ज्योमेट्री से है ये। यह समलंब चतुर्भुज से ट्रपेजियम से ये क्वेश्चन लिया, और ट्रपेजियम की दूसरी प्रॉपर्टी में इसमें जो रिलेशन दे रहा है, ट्रपेजियम बोल रहा है तो कोई भी एक जोड़ा जो है वो समांतर देना है। O D is equal to दे रहा है, ओ बी दे रहा है, ओ ए दे रहा है, ओ सी दे रहा है, मतलब आधे आधे पार्ट वो दे रहा है। और इसको लेकर ना, इसको लेकर हमने एक प्रॉपर्टी लिखवाई है, property number seven, second property. Second property में हमने बोला है इस पार्ट का ratio A O upon O D is equal to B O upon O C. ये रेशियो सेम होता है पार्ट्स में। अब रेशियो सेम होता है तो सेम कर देते हैं। देखो किसका, ए ओ की जगह पर दो और यहाँ नीचे कितना ओ डी, ओ डी कितना, O D three x minus seven, three x minus seven is equal to O B कितना, O B x plus six और नीचे कितना O C two x plus three, two x plus three. अब x, ये x की वैल्यूज दे रहा है, मत करो सॉल्व, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगा, इसका यहाँ इंटू करोगे द्विघात समीकरण बनेगा, बिल्कुल सलाह नहीं देंगे द्विघात समीकरण बनाओ, क्योंकि ऑप्शन किसका दे रहा है, x का दे रहा है, x हमें ऑप्शन में दे रहा है, सीधे x इसमें पुट करो और देखो कहाँ L H S is equal to R H S आ रहा है। X is equal to two डालोगे, दो लिखोगे तो ये दो लिखा और ये हो जाएगा तीन दूनी छः, सात में से छः घटाओगे माइनस का बचेगा और इस तरफ माइनस का बनने का चांस नहीं है, तो पहला ऑप्शन तो गलत ही है। तीन डालते हैं, तीन त्रिका नौ, नौ में से सात जाएगा, दो बचेगा, दो बटा दो एक हो जाएगा, तीन नौ हो जाएगा, तीन दूनी छः और तीन नौ हो जाएगा, नौ से नौ काटोगे ये आ गया अपना आंसर तीन। बाकी डालकर देख लोगे नहीं आएगा। चार डाल के देख लेते हैं, एक से तो माइनस आ जाएगा, चार डाल के देख लेते हैं, चार तीन बारह, बारह में से सात जाएगा, बचेगा पाँच, दो बटा पाँच। फिर ये कितना हो जाएगा, चार डालोगे, चार और छः दस और चार दूनी आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह किसी से कटेगी नहीं, दस बटा ग्यारह हो ही नहीं सकता, तो ये ऑप्शंस हो ही नहीं सकते, सिर्फ ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न बोल रहा है एक समबहुभुज के अंतःकोणों का योग बाह्य कोण के योग का तीन गुना है। अब ये हमें पता होना चाहिए अंतःकोणों का योग क्या होता है। अंतःकोणों का योग होता है n minus two into one eighty और बाह्य कोणों का योग कितना होता है? तीन सौ साठ। अब बराबर लगाना है तो इसे क्या कर दें अपन, तीन गुना कर दें। वो बोल रहा है अंतःकोणों का योग मतलब n minus two into one eighty बाह्य कोणों के योग का तीन गुना है, थ्री सिक्सटी का थ्री टाइम्स है। बस सॉल्व कर दो, एक सौ अस्सी से इसको काटोगे कितनी बार, दो बार, तीन दूनी छः, दो और जाके जुड़ जाएगा, ये कितना हो जाएगा आठ। ऑप्शन नंबर डी, भुजाओं की संख्या। सिंपल सीधा क्वेश्चन है, बस फॉर्मूले रिमाइंड करवाना था कि टॉपिक्स ध्यान रखे रहना। एक वृत्त का एडी एक व्यास है, एबी एक जीवा है। एडी व्यास है, व्यास है मतलब वो केंद्र से होकर गुजरेगा, कुछ इस तरह से, ए से डी, एडी एक व्यास है, फिर ए बी एक जीवा है, ये खींच दी अपन ने जीवा। यदि एडी बराबर चौंतीस, एडी बराबर चौंतीस का मतलब है इसका रेडियस कितना है, सत्रह है, रेडियस सत्रह है तो वृत्त के केंद्र से ए बी की दूरी बराबर है। अब देखो वृत्त के केंद्र से अगर ए बी की दूरी निकालने जाओगे तो एच सच ए बी की दूरी निकालना पॉसिबल नहीं होगा, दूरी निकालना पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन फिर भी हमने थ्योरम पढ़ा है और जो दूरी होती है वो हमेशा भुजा से आ, केंद्र से कैसी होती है, लंबवत होती है। कि कहाँ से निकालना है, अच्छा केंद्र से निकालना है, केंद्र से ए बी की दूरी निकाल देते हैं। केंद्र से ए बी की दूरी, केंद्र से क्या करेंगे, भुजा पर लंब डालेंगे। और आपने थ्योरम पढ़ी होगी, बड़ी ही फेमस थ्योरम है, वो थ्योरम बोलती है केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। जीवा है कितनी एक्चुअली में, तीस, तो ये कितनी हो जाएगी, पंद्रह पंद्रह हो जाएगी, पंद्रह यहाँ हो जाएगी, पंद्रह यहाँ हो जाएगी। अब आ जाएगी तुरंत पाइथागोरस की प्रमेय आ जाएगी, नाइन्टी डिग्री दिखा, ये आधार है, ये कर्ण है, नब्बे डिग्री के सामने हमेशा कर्ण होता है। अब इस ट्रायंगल को बाहर निकाल लेते हैं हम, ये बाहर निकाल लिया, कर्ण दिख रहा है हमें सत्रह और आधार दिख रहा है पंद्रह, और पाइथागोरस लगा दोगे इसमें कर्ण का वर्ग बराबर मतलब two eighty nine is equal to fifteen square, मतलब आधार का वर्ग दो सौ पच्चीस और लंब का वर्ग, लंब निकालना है हमें, ये घटाओगे चौंसठ हो जाएगा, तो L square is equal to sixty four, तो एल इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, एट सेंटीमीटर। एट सेंटीमीटर किसी ऑप्शन में पंद्रह सत्रह चार और चार, इन दो चार में से जो अच्छा लगता है बी और सी, तो मैं उसको एट कर लेना और टिक कर लेना। दो हज़ार सत्रह में ही हरियाणा में पूछा था। सिंपल क्वेश्चन है, बस बेसिक थ्योरम्स याद दिलानी थी इसलिए इस क्वेश्चन को डाल लिया था। इसमें कुछ थ्योरम्स और हमें रिमाइंड करवानी थी सर्कल की, तो सर्कल की सारी बहुत सारी थ्योरम इसमें रिमाइंड करवाई हैं। देखते हैं अपन।
एक तो पीछे ही देख चुके हैं, किसी वृत्त में केंद्र से बराबर दूरी पर स्थित जीवाओं की लंबाई ये बराबर होती है, बिल्कुल ठीक थ्योरम है ये। बराबर दूरी पर स्थित जीवाओं की लंबाई बराबर होती है, यदि बराबर दूरी पर है तो जीवाओं की लंबाई बराबर होगी, दोनों आ, सही होते हैं। किसी वृत्त में एक जीवा द्वारा परिधि के अलग बिंदुओं को बनाए जाने कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये किसके बारे में बात कर रहा है, पहले बी का डायग्राम हम बना दें। ये अगर केंद्र से पाँच सेंटीमीटर, ये पाँच सेंटीमीटर, ये पाँच सेंटीमीटर, तो ये सभी जीवाएँ क्या होंगी, बराबर होंगी। दूसरा बोल रहा है जीवा से एक तरफ बने कोण, ये एंगल, ये जो एंगल हैं ये सभी कैसे हो, होते हैं, थ्योरी में समझाया है, ये इक्वल होते हैं, ये सभी एंगल इक्वल होते हैं। तो यही बोला है थ्योरम सी में, ये बिल्कुल ठीक है। किसी वृत्त में केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, अभी जस्ट पीछे वाले क्वेश्चन में बोला था, तो ये भी सही है। अब यहाँ क्या बोल रहा है, किसी वृत्त में एक जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण, जीवा द्वारा केंद्र पर बनाया गया कोण किस तरह से कुछ कहानी बोल रहा है वो, वो बोल रहा है कुछ इस तरह से, ये इसका जीवा है, ए बी जीवा है, कॉर्ड है, ये केंद्र पर कोई कोण बना रहा है, केंद्र पर बनाया गया कोण उसी जीवा द्वारा परिधि के अन्य बिंदु पर, उसी जीवा द्वारा परिधि के अन्य बिंदु पर बनाए गए कोण के बराबर होता है, कतई नहीं होता है। ये थीटा होता है तो ये टू थीटा होता है, तो यहाँ जो बनेगा वो उसका आधा होगा। उम्मीद है ये पिक्चर आपको क्लियर हो गई है। तो पहला वाला क्या है, पूरी तरह से गलत, और हमें असत्य ही ढूंढना था, असत्य के हिसाब से ये अपना आंसर हो जाएगा। अपन चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे, एक दो पहिया के आगे वाले पहिए की परिधि। अब ये क्वेश्चन ऐसा है, थोड़ा सा पजलिंग टाइप का ये क्वेश्चन लग रहा है, इसको आप जितनी बार पढ़ोगे ना उतनी बार पजल जैसे इसे घुमाते जाओगे। देखो पह, पहले वाले पहिए की परिधि छः फीट और पीछे वाले पहिए की परिधि नौ फीट है। एक्स दूरी चलने में आगे वाला पहिया पिछले वाले पहिए से दस चक्कर अधिक लेता है। अब ये कि, आ, क्या बता रहा है, दस चक्कर अधिक लेता है, तो हमें किस में भेज रहा है, ये चक्कर में भेज रहा है। तो हमें जाना है इनने कितने चक्कर लगाए, क्योंकि एक ने कुछ लगाए दूसरे ने उससे दस एक्स्ट्रा लगाए। अपन मान लें पहले दूसरे वाले ने, जो बड़े वाली परिधि है उसने अगर के लगाए हैं तो दूसरे वाले ने कितने लगाए होंगे, के प्लस टेन, दस चक्कर ज़्यादा लगाए, तो इसकी दूरी कितनी हो जाएगी, एक चक्कर की दूरी नौ फीट, दो चक्कर की अठारह, तीन चक्कर की सत्ताईस, तो के चक्कर की कितनी, नाइन के। दूसरे वाले की छः परिधि और चक्कर कितने, के प्लस टेन, और दोनों की दूरी क्या है, बराबर है। एक्स दूरी चलने में, एक्स दूरी मतलब बराबर दूरी, निश्चित दूरी चलने में आगे वाले पहिया पिछले वाले पहिए से दस चक्कर ज़्यादा लेता है, बस चक्कर का कंपैरिजन करना था।
ये सिक्स के यहाँ जाके घटेगा, थ्री के हो जाएगा, और ये कितना होगा, छः साठ हो जाएगा। ये के बराबर क्या आ जाएगा, बीस, के बराबर आ जाएगा बीस। दोनों ने कितने चक्कर लगाए, बीस। तो x का मान निकालना है, मतलब डिस्टेंस निकालना है, तो चाहे के इससे निकाल दो डिस्टेंस, चाहे इससे निकाल दो, बराबर आएगा। तो k बराबर बीस रखना है अपन को। तो रिक्वायर्ड है डिस्टेंस क्या है, नाइन के, तो नौ गुणा बीस, नौ दूनी अट्ठारह, अट्ठारह का मतलब एक सौ अस्सी feet, one eighty feet, option number D. बस यही स्टेप समझना था, क्या लिखना है। वो अधिक या कम चक्कर के बारे में बोल रहा है तो वहीं से स्टार्ट किया अपन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है 2018 में एक कच्चे माल का कुल निर्यात तीन लाख साठ हजार टन है, तब कच्चे मालों एस टी और पी का योग क्यू तथा आर के योग के योग का अनुपात पूछ रहा है, क्या होगा। अब यहाँ जो डाटा दे रहा है वो डिग्री में दे रहा है। डिग्री में डाटा आप समझ लेना, कोई भी सर्कल होता है डिग्री में अगर उसे कंप्लीट किया जाए तो वो होता है 360 डिग्री, 360 डिग्री। यहाँ देखो 120, 90, 60, 30, अगर हम इन्हें टोटल करें तो ये 150, 240, 300, 300 हो गया तो बचा कितना, 60 डिग्री बचा, ये 60 डिग्री हो जाएगा, ये 60 डिग्री होगा। वापस कर लेते हैं, 150 और 90, 240, 360, 300 और ये 360, ठीक है। अब वो बोल रहा है एस टी पी और ऊपर एस टी पी ले लो और नीचे ले लो क्यू और आर। जो पार्ट यहाँ होगा, देखो बांट किस में से रहा है, तीन लाख साठ हज़ार में से, तो ऊपर भी तीन लाख साठ हज़ार में से आएगा, नीचे भी तीन लाख साठ हज़ार में से आएगा। तो सीधे सीधे अपन किसका रेशियो निकाल दो, आप सीधे डिग्री का ही रेशियो निकाल दो तो भी वही कहानी होगी, क्योंकि बाकी पार्ट तो क्या रहेगा, कॉमन रहेगा। कैसे रहेगा वो हम अभी लिख के बता देते हैं क्यों हम डिग्री का कर रहे हैं। तो पहले हम आंसर निकाल देते हैं क्योंकि आंसर बहुत ज़रूरी रहेगा, मेथड हम समझा देते हैं अभी। एस टी पी, नीचे क्यू और आर, क्यू और आर लिख लेते हैं, इजी होगा। क्यू और आर नब एक सौ बीस और नब्बे कितना हो जाएगा, दो सौ दस हो जाएगा। टोटल कितना है, तीन सौ पचास है। जब दो सौ दस यहाँ आ गया तो बच तीन सौ साठ है, तो बचेगा कितना, एक सौ पचास। पंद्रह और इक्कीस, तीन से काटोगे पाँच अनुपाते सात, five raise to seven, option number B answer हो जाएगा। अब अपन निकालते कैसे, देखो निकालते कैसे, ऊपर वाले को कितना मिला, यहाँ ऊपर वाले का तो खैर सब कुछ होता है, अपने क्वेश्चन में ऊपर वाले को 150 मिला 360 में से, किसका, तीन लाख साठ हजार का।
फिर नीचे कितना मिला, यहाँ मिला 210 डिग्री कितने में से, 360 में से, गुणा कितना, 3,60,000। ये एक्चुअल पार्ट अगर हम निकालते, अलग-अलग हम निकालते तो कितना जो निर्यात किया वो अलग-अलग हम निकालने जाते और बड़ा करना होता तो मैं बहुत सारा टाइम बचा होता। एस का निकालते, टी का निकालते, पी का निकालते, क्यू का निकालते, आर का, इन तीनों का ऊपर जोड़ते, इन तीनों का नीचे जोड़ते, काटते जाते, आंसर आ जाता। अब यहाँ हमने ऐसा करते 360 से ये 360, 3,60,000 से ये कट जाता, वापस हम वहीं पहुँच जाते 150/210। इसलिए बेहतर हो किसी भी क्वेश्चन में, चाहे परसेंटेज का हो, किसी का भी क्वेश्चन, फ्रैक्शन का भी हो, तब भी हम ऐसे ही करेंगे। रेशियो अगर हमसे पूछा है तो रेशियो में कोई कहानी नहीं बदलेगी, बस इसमें यही समझाना था हमें। अब आते हैं लास्ट में, जहां इलेक्ट्रिसिटी चली गई थी और अपने पास बैकअप नहीं था, तो क्लास को जहां ड्रॉप किया था हम वहीं से स्टार्ट कर रहे हैं। स्टेटमेंट है, अधिक गणित जानने की अपेक्षा यह जानना अधिक उपयोगी है कि गणितीयकरण कैसे किया जाए। गणितीयकरण का मतलब होता है हर चीज़ में गणित को देखना, हर चीज़ को गणित के एंगल से देखना। पंखा चल रहा है उसकी स्पीड देखना, टॉर्क देखना, गेट घूम रहा है उसमें भी टॉर्क देखना, पानी उबल रहा है उसमें फिजिक्स देखना, तो हर जगह फिजिक्स और गणित देखना, हर जगह हर चीज़ को किसके हिसाब से देखना, गणित को। बाइक चला रहे हैं ओडोमीटर कम ज़्यादा करके देखना, स्पीड कम ज़्यादा, क्लच दबाया कम होते जा रही है और एसिलरेट किया बढ़ते जा रही है, तो ये सारी चीज़ें किस में आ जाती हैं, maths में आ जाती हैं। तो हर चीज़ में क्या दिख रहा है, गणित दिख रहा है। तो जो डेविड व्हीलर हैं उनने ये बोला था गणित जानने की अपेक्षा यह अधिक उपयोगी है कि उसका गणितीयकरण कैसे किया जाए। एक और बेहतर और बहुत अच्छा एग्जाम्पल कि आप संख्याओं को सीखने से बेहतर है कि उन संख्याओं का जीवन में जो व्यावहारिक गणित है उसमें उपयोग किस तरह से किया जा सकता है वो आप अच्छे से सीखें। तो ये जो स्टेटमेंट था वो डेविड व्हीलर का था। अब चले हम आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सी रेखा गणित शिक्षण की श्रेष्ठ विधि होती है। रेखा गणित, रेखा गणित को जो maths की ब्रांचेस हैं स्कूली शिक्षा में सबसे बाद में इंट्रोड्यूस कराया जाता है, क्योंकि इसमें एनालिटिकल चलता है। दूसरा इसमें बात है, इसमें प्रदर्शन का बहुत ज़्यादा चलता है। पहले बच्चों से बोलकर काम चलाया जा सकता है, थोड़ा सा लिख के काम चलाया जा सकता है, लेकिन रेखा गणित एक ऐसी ब्रांच हो जाती है जहां पर हमें बनाकर और खुद इन्वॉल्व कर कर प्रदर्शित करके बना के काम चलाना पड़ता है। इसीलिए यहाँ पर जो अभ्यास है, अभ्यास से बेहतर होगा। अभ्यास तो maths में हो ही जाता है, ठीक है, तो अभ्यास से ना होकर खेलकूद तो बिल्कुल ही नहीं जा सकते, सूत्र तो होगा ही नहीं, होगा प्रदर्शन मेथड, प्रेजेंटेशन। आप बार बार चीज़ों को क्या करें, बना के दिखाएं, मीडियन कैसे बनाते हैं, एंगल बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, परपेंडिकुलर कैसे बनाते हैं, ये प्रदर्शित करना पड़ेगा, तब बच्चा रेखा गणित को सीखेगा। अदरवाइज आप अगर कोशिश करो, अभ्यास कुछ भी करो, आप कितना भी अभ्यास करो, आपके कंसेप्ट्स क्लियर नहीं होंगे। आप उठाकर सीधे जो गाइड्स वगैरह आती हैं उनसे अगर पढ़ने की कोशिश करेंगे बच्चे तो ज्योमेट्री नहीं होगा, ज्योमेट्री होगा ही नहीं, क्योंकि वो प्रदर्शन का ब्रांच है। ऑप्शन नंबर डी आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? गणित की विभिन्न शाखाएं जैसे बीजगणित, ज्यामिति इत्यादि एक दूसरे पर निर्भर हैं। बिल्कुल ठीक है। आ, कभी हम ज्योमेट्री को सॉल्व करते करते जाते हैं, जैसे यहाँ भी अपन ने सॉल्व किया था, पीछे क्वेश्चन आया था उसमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन रहा था, समलंब चतुर्भुज के प्रश्न में द्विघात समीकरण बन रहा था, तो हम ज्यामिति से कहाँ पहुँच गए थे, बीजगणित एक दूसरे पर निर्भर है। अंक गणित को पढ़े बिना भी समीकरणों को पढ़ा जा सकता है, ठीक है। बीजगणित को पढ़े बिना भी त्रिभुजों की समरूपता पढ़ी जा सकती है, नहीं, ठीक है। बीजगणित को पढ़े बिना सांख्यिकी पढ़ी जा सकती है, नहीं। कॉम्प्लेक्स कर रहा है, ए स्टेटमेंट ठीक लग रहा है ज़्यादा मोटे तौर पर। फिर देखें और कोई भी स्टेटमेंट अंक गणित को पढ़े बिना नहीं। जब हम ये मानकर चल रहे हैं एक दूसरे पर निर्भर हैं तो फिर हम इन पर जा ही नहीं सकते और एक दूसरे पर निर्भर हैं, तो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। एक दूसरे पर क्या, एक दूसरे विषय पर भी निर्भर हैं ये, तो आंसर बनेगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए हमारा। चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमसे बोल रहा है, निम्नलिखित प्रश्न को पढ़िए, हल कीजिए। X plus one upon two x plus three is equal to three by eight. इस प्रश्न की ब्लूम टेक्सोनॉमी मैं के ब्लूम टेक्सोनॉमी के किस संज्ञानात्मक कौशल पर बल दिया जाता है। अब ब्लूम ने ब्लूम टेक्सोनॉमी में उसने अपने तीन उद्देश्यों के बारे में बताया था, उसमें से एक था संज्ञानात्मक, ज्ञानात्मक। जो ज्ञानात्मक उद्देश्य है उसमें उनने बताया था पहले ज्ञान होगा, फिर उसका बोध होगा, और बोध के बाद वो क्या सीखेगा बच्चा, यहाँ पर इसका ज्ञान हुआ बच्चे को, इसकी समझ आई, और जैसे ही इसकी समझ आएगी वो क्या करेगा, इसका विश्लेषण करेगा, इसे ब्रेक करके देखेगा, ये रेशियो में दे रहा है, इसको यहाँ से यहाँ किया जाता है और यहाँ से यहाँ किया जाता है। एक्स प्लस वन एक पार्ट है, टू एक्स प्लस थ्री एक पार्ट है, और एक्स प्लस वन का हिस्सा कितना है, तीन हिस्सा है, और टू एक्स प्लस थ्री का हिस्सा कितना है, एट। जब इस तरह से प्रॉब्लम को ब्रेक करके देखा जाता है उसे कहा जाता है क्या किया जा रहा है, उसका विश्लेषण किया जा रहा है। ज्ञान बोध के बाद आता है अनुप्रयोग, तो अनुप्रयोग के बाद आता है उसका विश्लेषण। तो यहाँ क्या किया जाएगा, इसका एनालिसिस किया जाएगा, रेशियो दे रहा है, इसका इतना पार्ट है, इसका इतना पार्ट है, ब्रेक करके देखा जाएगा इसे। तो यहाँ पर आंसर बनेगा हमारा विश्लेषण।
फिर अगर आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें अनुप्रयोग एप्लीकेशन होगा, तो अगर हल एप्लीकेशन पर हम जाएंगे तो यहाँ उसे ज्ञान और बोध के बाद वो अनुप्रयोग किसका कर रहा है, वो अनुप्रयोग नहीं कर रहा है। अनुप्रयोग वो करता है जैसे कोई थ्योरम सीखी उसका अनुप्रयोग करना। तो यहाँ उसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, समस्या को समझना पड़ेगा। आपको फिर से हम समझाते हैं कि maths में अगर कोई भी प्रॉब्लम दिया जाता है तो maths की प्रॉब्लम को जो संख्यात्मक प्रॉब्लम होती है, या ये तो इक्वेशन लिख दिया है, जो प्रॉब्लम होती है उसे ब्रेक करके देखा जाता है, तब जाकर हम उसके सॉल्यूशन की तरफ चलते हैं। तो जो सामान्यतः विधि यूज़ की जाती है maths में वो विश्लेषण विधि यूज़ की जाती है, एनालिटिकल मेथड यूज़ किया जाता है, एनालिसिस यूज़ किया जाता है, ब्रेक करके हम उसे पार्ट में सॉल्व करते हैं। तो यहाँ होगा हमारा आंसर विश्लेषण या एनालिसिस। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन बोल रहा है सम विषम संख्याओं को बालक सारणीबद्ध कर रहा है, वह किस उद्देश्य की प्राप्ति कर रहा है। <clears throat> आ, इसका थोड़ा सा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल हम लेकर चलें। जैसे आपके घर में या आसपास जब बच्चे, छोटे-छोटे बच्चे आते हैं और वो अपनी कॉपी में कुछ स्पेशल कर, अगर वो उनने किया है तो वो बहुत तेज़ी से जा, जाएंगे, अपनी कॉपी लेकर आएंगे। रिलेशन में अगर आप पहुँचे हो तो वो आए, आकर आपको बताएंगे, देखो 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 भैया हमने क्या किया है, देखो भैया मैंने ये बनाया, देखो भैया मैंने ये बनाया, देखो दीदी मैंने ये बनाया। तो वो जब भी कुछ करते हैं, कुछ खास कर लेते हैं, वो उसको लाकर प्रेजेंट करते हैं। वो बताते हैं कि हमारे अंदर क्या है, हमारे अंदर स्किल्स हैं, जो कौशल है वो विकसित हुआ है और उस कौशल की वजह से हम इसे एलिमिनेट करके अलग-अलग करके रख पाए हैं। वो एक चैन बना लें, वो अलग-अलग पेन को अलग-अलग कर लें। बच्चे अगर पेन और पेंसिल साथ में रखें, चौक साथ में रखें, वो सबको अलग करके बोलेंगे देखो देखो हमने इनको जमा दिया। वो कोई पैटर्न बना दें तो वो क्या बताते हैं, अपने कौशल को बताते हैं। व्यक्तित्व बिल्कुल भी नहीं, जो बोध हो रहा है, ज्ञान हो रहा है, बिल्कुल भी नहीं कि वो ज्ञान को प्रेजेंट कर रहे हैं। ज्ञानोपयोग भी नहीं, वो सिर्फ क्या कर रहे हैं, कौशल। ज्ञानोपयोग सॉल्यूशन वगैरह के लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन यहाँ पर होगा कौशल, वो अपना बता रहे हैं बच्चे, स्किल्स बता रहे हैं कि हमें स्किल्स आ गई हैं चीज़ों को पृथक करके देखने की। कक्षा सात की पाठ्यपुस्तक में दी गई निम्नलिखित समस्या को पढ़िए। एक मानचित्र दिया गया जिसके पैमाना दो बराबर एक हज़ार दो सेंटीमीटर बराबर एक हज़ार किलोमीटर, और ये आ जाता है, ये जो पार्ट है ये आ जाता है रेशियो के अंदर। ये रेशियो बता रहा है कि हर दो सेंटीमीटर को क्या बोला जाएगा, एक हज़ार किलोमीटर बोला जाएगा। तो 2.5 सेंटीमीटर को कितना बोला जाएगा, ये किसकी स्किल है, किसकी स्किल है, ये स्किल है किस टॉपिक की, रेशियो टॉपिक की। अगर आप इसे सॉल्व करने भी जाओगे ना, आंसर भी बताओगे तो भी आप रेशियो का यूज़ करके बताओगे। अब ऑप्शन देखते हैं हम क्या बोल रहे हैं।
वास्तविक दूरी अपन रेशियो का यूज़ करके उच्च स्तरीय चिंतन कौशलों पर आधारित है। ऐसा कौन सा उच्च स्तर के पर चले गए अपन? नॉर्मल समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाती है, समस्या समाधान के कौशल को बढ़ाती है, ठीक है, छोटी सी उस पर अपन मान सकते हैं, छोटे से स्केल पर, ठीक है, अभी छोड़ देते हैं इसको। अंतर्विषयी प्रकृति के, अंतर्विषयी प्रकृति का मतलब है रेशियो के अंदर रेशियो का ही क्वेश्चन ये दे दिया है, एक रेशियो का पार्ट दे दिया, दूसरा पूछ लिया है, तो अंतर्विषयी कौशल के बारे में ही है ये, प्रकृति के बारे में अनुसंधान तो बिल्कुल भी नहीं है, एक पार्ट दे दिया है, क्या रिसर्च करनी है उसमें, कोई रिसर्च नहीं है, सॉल्यूशन का है, तो किसका है ये, अंतर्विषयी प्रकृति का ये प्रश्न हो जाएगा, रेशियो के अंदर रेशियो का ही क्वेश्चन दे दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणितीय उपकरण उल्लेख करते हैं, परिकलन यंत्र उल्लेख करते हैं, उन पर क्या प्रेजेंट होता है, वो क्या बताते हैं। गणितीय उपकरण, परिकलन यंत्र लिखा होता है, रूलर लिखा होता है, नापने वाला फीता, टैप, चांदा, कोणात्मक प्रकार, कंपास आदि, सूत्रों और संप्रत्यों पर आधारित चार्ट नहीं, सभी प्रकार की सामग्री जिनमें समाविष्ट है, भाषा, संकेत, अर्थपूर्ण निर्देश जो उद्देश्य को स्थापित कर सके नहीं, मॉडल, घनीय छड़ें नहीं। उपकरण क्या उल्लेख करते हैं, उपकरणों का उल्लेख क्या है, परिकलन यंत्र, कैलकुलेटर, रेखक, नापने का फीता, चांदा, प्रकार, इन सभी को क्या लिया जाता है, गणितीय उपकरण के तौर पर लिया जाता है। इसलिए इसका आंसर बनेगा क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए। फिर से देखो क्या बोल रहा है, उल्लेख करते हैं। उल्लेख का मतलब क्या होगा, फिर से अपन इसको रिव्यू कर लेते हैं। सीटेट का क्वेश्चन है। ये तो क्या है, ये यंत्र हैं, ये सभी क्या हैं, यंत्र हैं, लेकिन यंत्र की जगह वो बात किसकी कर रहा है, उल्लेख की कर रहा है, वो बताते क्या हैं। अभी रुक जाते हैं, फिर जल्दबाजी नहीं करते हैं, चेक करते हैं अपन क्या बताते हैं। सूत्र तो नहीं बताते हैं, ये तो क्लियर है। सभी प्रकार की सामग्री जिनमें समाविष्ट है, भाषा को बताते हैं, लिखित संकेत उनमें रहते हैं, उनमें उल्लेख किसका रहता है, भाषा का रहता है, गणितीय भाषा का बिल्कुल, जो अलग-अलग यंत्र रहते हैं, जैसे आ, आपका जो प्रोटेक्टर होता है, चांदा होता है, उसमें 30 डिग्री, 40 डिग्री, 90 डिग्री रहता है, तो जो 90 डिग्री है वो क्या है, गणितीय भाषा है, समकोण को वो बताती है, उसमें भाषा उल्लेखित रहती है, लिखित संकेत उसमें रहते हैं, बिल्कुल रहते हैं, अर्थपूर्ण निर्देश रहते हैं। अगर कहीं भी ज़रूरत है कि यहाँ से स्टार्ट करना है, 0 डिग्री अगर 0 लिखा है तो उसका मतलब है वो रेफरेंस पॉइंट के बारे में बता रहा है कि यहाँ से हमें शुरू करना है, वो लाइन उसमें प्रोटेक्टर पर बताती है कि हमें इसके साथ में मैच करके एंगल बताना है। तो क्या रहते हैं, अर्थपूर्ण निर्देश रहते हैं जो कि उद्देश्यों को स्थापित करते हैं। तो अभी इसके हिसाब से जो उल्लेखित रहता है उसके हिसाब से ऑप्शन नंबर सी। डी पर चलें, भौतिक पदार्थ, भौतिक पदार्थ तो कुछ भी नहीं है, तो यहाँ से अगर इस पर यंत्र की बात होती तो हम ए टिक कर देते, लेकिन बात किसकी है कि उन पर वो क्या उल्लेखित करते हैं, क्या उल्लेखित होता है, तो उल्लेखित क्या होता है, भाषा, लिखित संकेत, अर्थपूर्ण निर्देश जो कि उद्देश्यों को स्थापित कर सकें, वो गणितीय उपकरणों पर उल्लेखित रहते हैं। अब चलें अगले प्रश्न पर। ये एक अच्छा क्वेश्चन था जिसमें भाषाई जो कौशल है उसको, उसकी ज़रूरत भी आपको पड़ेगी उसे सॉल्व करने में। अब चलते हैं मुक्त अंत वाले प्रश्न क्या होते हैं, पहचान कैसे होती है। मुक्त अंत वाले प्रश्नों को आप एक मिनट में थोड़ा सा समझ लें। मुक्त अंत क्या होगा, जिनका आंसर निश्चित नहीं है। आप आंसर बोल रहे हैं, आपका पड़ोसी कुछ और बोल रहा है, आपका पड़ोसी और कुछ बोल रहा है, फिर दूसरा कुछ बोल रहा है, फिर दूसरा कुछ बोल रहा है। तो ऐसे प्रश्न जिनके अनेक सारे उत्तर संभव हैं उन्हें कहा जाता है मुक्त अंत वाले प्रश्न। मुक्त अंत वाले प्रश्न, परीक्षित विमाव पाँच सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर का एक घनाभ बनाना है। एक घन को बनाने के लिए ऐसे कितने घनों, घनाभों की आवश्यकता होगी? बिल्कुल डेफिनेट और फिक्स कहानी ये बात कर रहा है तो डेफिनेट उत्तर होगा। अभाज्य गुणन खंडन पद्धति का प्रयोग करते हुए 512 का घनमूल निकालो। फिक्स मेथड की बात कर रहा है तो फिक्स तो अपन को नहीं चलना है। 10 के घन को ज्ञात कीजिए, 1000 फिक्स नंबर है, कोई पांच संख्याएं लिखिए जिनका घन चौंसठ से अधिक है। पाँच का अगर तुम्हें टाइम दे दिया जाए तुम पाँच हज़ार लिख दोगे, ये तो पाँच की बात कर रहा है। तो ये मुक्त अंत प्रश्न है कि आप पाँच कुछ भी लिखोगे, आपका पड़ोसी कुछ और लिखेगा, उसका पड़ोसी कुछ और, उसका पड़ोसी कुछ और लिखेगा। यदि आलस नहीं आ रहा है, छोटी संख्याएं सोचने के लिए मजबूर नहीं हो रहा है, हालांकि ये साइकोलॉजी होती है कि आप में से अगर दस लोगों को बिठा दिया जाए तो जो पाँच लोग हैं, दस के दस लोग हैं, उनमें से कॉमन ज़रूर होगा, क्योंकि आपके जो क्यूब की रेंज है ना वो बहुत बड़ी नहीं होगी। तो वो साइकोलॉजिकल बात है, लेकिन पॉसिबल आंसर्स ना अनंत है, ओपन है, ये खुला है सभी के लिए, जो जिसको जितना आता है वो उतनी बड़ी संख्या ले सकता है। ये था अपना अट्ठाईसवां प्रश्न। अब चलते अपन उनतीसवां, सेकंड लास्ट। कक्षा में प्रश्न पूछने के मुख्य उद्देश्य होते हैं। कक्षा में प्रश्न पूछने के मुख्य उद्देश्य में चलते हैं। ऑप्शन के हिसाब से अपन देखते हैं। रुचि और उत्सुकता उत्पन्न करने के लिए डेफिनेटली इससे रुचि और उत्सुकता बच्चों में आते हैं। रुचि तो बढ़ती है बच्चों की, कुछ बच्चों को इंटरेस्ट बढ़ता है, कुछ बच्चे डरते भी हैं, लेकिन जो पूछना होता है वो डेफिनेटली क्या करता है, बच्चों को आगे बढ़ाने के लिए काम करता है, छात्रों को अभिप्रेरित करता है डेफिनेटली। और ये पहले वाले ऑप्शन से अच्छा आता है। कुछ बच्चों को रुचि हो भी सकती है, कुछ बच्चों को नहीं, लेकिन ये अभिप्रेरित करता है बच्चों को पढ़ने के लिए। आपने कई बार देखा होगा घर पर बच्चे शाम को पढ़ाई कर रहे होते हैं अपने खेलने के टाइम पर, कोई उनसे बोलता है क्या हो गया, अरे पढ़ने दो पढ़ने दो, कल मैम पूछेंगी।
पूछने का उद्देश्य, तो जो पूछना है, हो सकता है कुछ बच्चे सबसे स्मार्ट दिखने के लिए, सबसे बेहतर दिखने के लिए पढ़ रहे हों, वो किसके लिए, शाबाशी के लिए पढ़ रहे हों, कुछ पिटाई से बचने के लिए पढ़ रहे हों, लेकिन जो पूछना होता है बहुत अच्छा प्रोत्साहन होता है। और हम सभी को जो ह्यूमन, ह्यूमन है, मानव है, उन्हें लगता है कि लोग हमें कंसीडर करते हैं। आपको बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता है कि क्लास में कौन पिट रहा है, ठीक है पिटा, बात वो क्लास की कहानी वहीं पर ख़त्म हो जाती है। लेकिन बच्चों को बहुत ज़्यादा लगता है कि अगर वो दो महीने पहले भी क्लास में किसी टॉपिक में पिट गया होता है, उससे ज़्यादा वो याद रहता है। तो वो क्या कर रहा है, उसके लिए मोटिवेशन के फैक्टर का काम कर रहा है, या डांट भी पड़ जाती है, थोड़ी बहुत सज़ा भी मिल जाती है, तो वो भी क्या है, मोटिवेशन का काम कर रही है। तो वो अभिप्रेरणा जो है छात्रों को वो मिलती ही है। पूर्व ज्ञान परीक्षण के लिए, पूर्व ज्ञान परीक्षण के लिए मतलब तुमने पहले जो टॉपिक पढ़े हैं उसके लिए पूछने की क्लास रखी जाएगी, नहीं टेस्ट भी चल जाते हैं, उसका पूछना ही बहुत कुछ उसके लिए नहीं है, तो ये तो नहीं। उपरोक्त सभी तो जा सकते हैं, लेकिन वैसा नहीं, ये पूर्व ज्ञान के परीक्षण के लिए वैसा प्रश्न पूछ दिया, रुचि बढ़ाने के लिए पूछने में हम बहुत ज़्यादा नहीं जा सकते। तो आंसर यहाँ पर बनेगा हमारा अभिप्रेरित करने के लिए, जो सटीक, सरल और बहुत स्पष्ट आंसर की तरफ जा रहा है, पूर्व ज्ञान नहीं जा रहा है और रुचि की वजह से ये भी नहीं होगा। और उत्सुकता तो तब होती है जब हम किसी चीज़ को जानने का प्रयास करते हैं, तब उत्सुकता होती है। जैसे आपके सामने एक बॉक्स रख दिया, इसमें बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है और तुम सोच भी नहीं सकते इतनी बेहतरीन चीज़ इसमें आप लोगों के लिए आई है। जब तक वो खुलेगा नहीं, ध्यान उसी के पास होगा, उत्सुकता यही रहेगी कि हमें ये डब्बे को खोलना है, तो वो बहुत अलग कहानी हो जाती है उससे, इसलिए हम इसके उपरोक्त सभी पर नहीं जा सकते। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमसे बोल रहा है गणित में नैदानिक परीक्षण का उद्देश्य है। नैदानिक परीक्षण, ये नैदानिक परीक्षण होता है और इसके बाद होता है उपचारात्मक शिक्षण। ये कहानी बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर ट्रीटमेंट नहीं करता है। डॉक्टर ट्रीटमेंट से पहले अगर हम समस्याएं बताते हैं तो वो बोलता है एक काम करो, तुम कहाँ पहुँचो, तुम पहुँचो लैब, और लैब में तुम क्या करवाओ, टेस्ट। और वो टेस्ट कैसा होता है, इंडिविजुअल होता है, इंडिविजुअल होता है। और यहाँ भी जो नैदानिक परीक्षण होता है वो इंडिविजुअल किसी बच्चे का परीक्षण होता है, किसी विशेष कौशल में वो क्यों पिछड़ा हुआ है, उसमें किन स्किल्स का डेवलपमेंट हो रहा है, पिछली बार किसी विशेष जो स्किल है उसकी स्थिति ये थी तो अब स्थिति क्या है।
तो यहाँ पर एक एक सेगमेंट का निरीक्षण किया जाता है, उसका परीक्षण किया जाता है और वो किसके लिए किया जाता है कि आगे उसका उपचार किया जा सके। तो यहाँ पर बच्चों का इंडिविजुअल जो परीक्षण होता है उसकी कहानी आ जाती है। जो अक्षमताएं हैं, अक्षमताएं बच्चों के अंदर क्या हैं उनका पता चलता है। जो अनुकूल स्थिति में भी जो उन्हें अटेन कर लेना था वो अटेन नहीं कर पाए हैं, तो उसके पीछे कारण क्या-क्या रहे हैं उनका पता करना होता है। जो वांछित योग्यता है वहाँ तक नहीं पहुँच रहे हैं, कहाँ कहाँ बच्चा कमज़ोर है, ये सारी चीज़ें किस में पता चलती है, नैदानिक परीक्षण में। और इसके बाद किया जाता है उपचारात्मक शिक्षण। तो उसके बाद उपचारात्मक शिक्षण की कहानी हो जाती है। तो अब हम चलें आगे। ये तो था हमारा लास्ट क्वेश्चन, हाँ लास्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पर नैदानिक परीक्षण हो गया। माता पिता को क्या है, प्रतिक्रिया देने के लिए नैदानिक परीक्षण किया जाता है, नहीं। प्रगति रिपोर्ट तैयार करने के लिए, अंतिम अवधि की परीक्षा के लिए प्रश्न पत्र योजना, नहीं। बच्चों की समझ में अंतर जानने के लिए यहाँ ये सबसे बेहतर विकल्प है कि किसी स्किल में बच्चों की समझ में डिफरेंस क्या है, क्यों है, विशेष कौशल सामान्य स्थिति में भी वो आ, एक जैसी क्षमताएं उनमें क्यों डेवलप नहीं हुई हैं। तो ये होगा हमारा बेस्ट आंसर। ये भी आंसर प्रतिक्रिया देने के लिए नहीं, माता-पिता अपने बच्चों को समझने के लिए नैदानिक परीक्षण करवा सकते हैं या उनके लिए ये होता है। लेकिन यहाँ पर क्या है, प्रतिक्रिया देना वो ठीक शब्द नहीं है। बेहतर है कि बच्चों की समझ में अंतर हम किससे जान सकते हैं, नैदानिक परीक्षण से जान सकते हैं। तो नैदानिक परीक्षण, उपचारात्मक शिक्षण ये अलग से पढ़ा है, वहाँ पर हम देख सकते हैं थ्योरी में। तो फिलहाल इस सेशन में इतने ही क्वेश्चंस थे। तो साइंस और maths के क्वेश्चंस के लिए जुड़े रहें और हम कंटेंट सफिशिएंट मात्रा में लेकर आएंगे और आपको प्रोवाइड करवाएंगे। आप निश्चिंत रहें। अब हम वापस आ गए हैं और लगातार हम दिखेंगे और कोशिश करेंगे ज़्यादा कंटेंट और दे पाएँ हम। तो फिलहाल इस सेशन में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आज ही हो सकता है एक से ज़्यादा सेशंस हम लेकर आएँ। तो फिलहाल के लिए धन्यवाद। राम राम सभी को।